hello everyone welcome to my youtube channel myself Dinesh तर आज आपन शुरू करना रहा हो science and technology part 2 मदला third chapter life processes in living organisms part 2 okay पनुत यार जर तुम या चनल ला first time visit करता साल तर या चनल ला नक्की subscribe परा so that या चनल वरती हैना रहा पुडिल educational updates मंजे जहीं काई educational वीडियो जेतील तेंचे updates तुमाला मीड़त रहाना नोटिफिकेशन मीड़त रहाना और वीडियो आवड़ला तर या नक्की like करा और तुम्चे मित्रान सो बद देखेल शेयर करा तर चला मग सुरू करू रहा तर आ लाइफ प्रोसेस जाकी living organisms मदे होता था ओके तर यहां चप्टर मदे आपन एकच लाइफ प्रोसेस जी खुब इंपोर्टेंट लाइफ प्रोसेस आहे आनिमल्स मदे क्यों living organisms मदे हो नारी ती मंजे reproduction ओके जला कि आपन प्रजनन मनतों जे एका जीवा पासम नविन जीव फॉर्म होने ओके species तर ही एक reproduction एक life प्रोसेस आपन यहाँ पूर्ण चाप्टर मदे डिसकस करना रहा हो ओके तो इन डीटेल ही प्रोसेस यह चाप्टर मदे explain के लेगे लिया है और आपन उद्धाती study करना रहा हो तर कुटले topics है जा आपन इस study करना रहा हो सरवा ताधी त आणी reproductive explosion ठीक है तर यहाँ गोश्टि आपन यह चाप्टर मदे आपन study करना रहा हो तर चाप्टर ला सुरू करने आधी ते बगा कैन यू रिकॉल चे जे questions आधी तर ते questions आधी हो तर पहला question आए बगा कि which are the important life processes in living organisms ओके तर यह बगा एक आदे living organism मदे कुछला important process आई तर गोश्ट लक्षाद घ्या कि organism मदे जया कोईटला process होता सर्व तर जवड़ पास सर्वचा सर्वच इंपोर्टन्ट असता कारणा living organism ही बड़ी जी है आपली human मना कि हुआ जे कुछले इतर और अर्गानिजम साहे तान चे बड़ी structure है ते खुब कॉंप्लेक्स असता एक कही साधी जी साधीशी गोश्ट जरी तान चा बोड़ी मदी डामेज जली खुब सारा गोश्ट ना थी ते अर्थड़ा निर्मानों तो त्या मड़े important है जवड़ पास सर्वच प्रोसेस है सस्ता पर तो ज्या खुब most important processes साहे त्या कुटला है तर त्या में ये थे 2-4 तुम् त्यानतर एक्सक्रीशन, ग्रोथ, कॉंश्यस्टनेस त्या कही processes आहे जाकि खुब important processes आहे त्यानतर next question आहे बगा कि which life processes are essential for production of energy required by body त्या कुटला process आहे जाकि energy production साथी खुब महत्वा चाहे essential है त्या प्रोसेस साहे त्या मेटाबोलिजम जला कि चया पच्चय मनता चया पच्चय क्रिया त्यानतर digestion पच्चय नूट्रीशन त्यानतर respiration and transportation त्यानतर प्रोसेस साहे जाकि digestion मधी खुब मदत करता था खुब important role play करता था okay next question बगा कि which are the main types of cell division what are their differences okay cell division हाँ पन माक्चे chapter मदे बगितला है okay काया है तर टाइप साहे डिफरेंस उद्धा in detail आपन सर्व study के लाए ठीक है तर तो question में इतना ही fourth आहे बगा what is the role of chromosomes in cell division तर टाइप क्रोमोजोंस से काया है तर टाइप क्रोमोजोंस मदे अक्चुली असता त्य जेनेटिक मटेरियल ओके आणि यह सेल डिविजन होता तर टाइप क्या होता तर एक अगया ओर्गानिजम मदे जे का ही ट्रोमोजों सा नंबर आहे तर जेनेटिक इंफर्मेशन आहे ती पूडिचा पीडि कड़े क्यों आता है प्रोसेस प्रोसेस काम काया है तो एखाजा प्रोसेस ला जीवन ते ठेवने आणि तीला सरवाय कराएला मदद करने परनला धियात है प्रोसेसितली परनला प्रोसेस लाकु प्रोसेस काम ौकई तो नवीन औरक्रोसेस ला सर्वाय काम प्रिप्रोड़क्शन मुड़े एखा दे और्गानिजम ची जी कंटिन्यूटी आहे ती पुढे मेंटेन रहाते हैं कंटिन्यूटी मंझे का है तर त्याज सर्वाइवल रेट मंझे बगा जे यूमन्स आज आपना हो ते करोड़ो वर्षा पूर्वी आदिस फॉर्म जाले होते पृतिवर परन्तों आज आपना होत का भरा तर दिस इस बिकॉज आफ रिप्रोड़क्शन मंझे त्या और्गान नगरें इठें आधे आज शुक्या है सो कि है रिप्रोडक्शन आपना cycle यह जन्ट बी calculate इनुफ स्पेसिज अब जैट ऑर्गनिजम ठीक है इंपोर्टन गोष्टा इथे अंडरलाइन करूंगे वाट यह ओके दाइटे बागा अब्जर्व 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 दो पिक्चर एंड टेल लाइफ प्रोसेस विच यू आइडेंटिफाइड तरीते कुटली लाइफ प् एढ़ां करें छोडर्व तरीत simply ठीक है तरसा इते जर बगाल रिते सुद्धा यहां बी पासुन एक नविन plant निर्मान दला that is reproduction इते बगा कोमडी नंड दिला है okay so so ही सुद्धा अगें reproduction ची process आहे ठीक है तरसा इते बगाल एका cell पासुन दोन cells form होता है बरबरा है अंचे एक organism पासुन नविन organism so again this is reproduction सो कुटली process तुम्हा लाइते दिशते है तरती आहे reproduction ओके अगेन इते can you tell questions आहे ते questions गिव आणे actual topic ला आपने शुरू करूंग तर पहला question आहे बगायात what do you mean by maintenance of species ओके स्पेसिट चा maintenance करने मंजे गाए तर बगा maintenance एक अधा स्पेसिट चा maintenance करने मंजे गाया तर त्या स्पेसिट ला protect करने कशा ला कशा साथी तर त्या स्पेसिट जगावी मनुद okay so maintenance of species means protecting the presence of species presence किव एक्जिस्टन्स मंजे एका जा स्पेसिट च या पृत्विवर्च अस्तित्व तहला जपने किवा त्या प्रोटेक्ट करने पूर्ण बायोलोजीकल फूर्ट चे ना है ती डिस्टर्ब होते आणि तर सर्वस और्गनिजम्स ना अफेक्ट होतों तर maintenance कशा कहले जाता तर एकाद और्गनिजम्स प्रोटेक्ट करावा त्या संवर्धन जतन करावा लागता ओके त्यास फ्लोरा और फोना बाया संवर्धन जतन कर ने तर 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 ने इंपोर्टेंट आए मंगे मेंटेनस प्रोटेक्ट कर ने त्यास प्रोटेक्ट करने नेक्स्ट क्वेश्चन बगा वेदर दे न्यू और्गानिजम इजनेटिकली एक्जेक्टली सिमिलर टू अर्लियर वन धाट है प्रोडूस टॉट जा नवीन और्गानिजम फॉर्म होता ते त्याचा आधीचा और्गानिजम सारके जाचा पसंतो और्गानिजम तयार होतो त्याचा सारके सिमीलर आसतात की वेगडे आसतात तरहाचा आंसर का है वहागा कि सपोज तो जो ओर्गानिजम जो हैं तो सेक्शेक्शोल रिप्रोडॉक्ट्शन मद जर्फॉर्म जलासे मंजे पैरेंट्स कड़ूँञ तो सेक्शोल रिप्रोडॉक्शन नी फम्जलासे तर तो अइडेंटिकल नस्तो ताचा पारेंट्स हार का नस्तो तादा सेक्ष्यल रिप्रोडॉक्ष्ण मदे क्रोसिंग ओवर होता आणि ताच्या मुड़े जी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन आहे ती एक मेकान सोबत मिक्स होते कि वा शेयर के लिए जाते त्या मुड़े जो डीटेल मदे शिकू तेवा तुम्हादा लक्षा तेना है नेक्स्ट है बगा हूँ डिटर्माइन्स वेदर दे टू और्गनिजम्स ओफेस्टीज विल बी एक्जेक्टली सिमिलर और नॉट तरा ता बगा एच जा आंसर है ते एक्चुली उसाइट कि वा तुम्ही जेने खालीन जएटिक असलबर गाए नउट तरा आंथा एक अदा ऊर्गनिजम्स तो त्यास त्याएट जो दूसरा और्गनिजम्स फॉर्म जला है मजए एक यहदा पेरेंट पासटां दोन और और्गनिजम्स फॉर्म जले पॉस्टा तह ते दोगे ही सिमिलर कदी आस्चिल त तर सपोज एक्षा ही आधी एक्चुली जे होता ते डिटर्माइन होता उसाइट है तर तो मदर कड़ू ने नहरा एक आए तर हाँ उसाइट सपोज एका स्पर्म सबद सपोज फूज होता है तर अश्यावीडी जे और्गानिजम फॉर्म होता त्याक्चुली ट्वीन्स नियुद्व महीत हें तपर सपोज चुम और्पानिजम स्म पीनलगा और कंतलडल होता है के युद्विन्स सपोज एक्पी ओक्रीजम बुम हाँ ऐस हांजा के आए नीक η युद्स पारम म कलता है का सर निनलगा क्यों नाहिका स्फचार्डा प्तुकों फुम इन ये शेंग between the cell division and formation of new organism of same species by earlier existing organism the cell division आनि नविन organism फोर्म होने याथ काई relation है simply तेरा बगा तेरा sexual reproduction होता सेल तरते mitosis या cell division मुड़े होता आनि तेर जर sexual reproduction होता सेल तरते meiosis या cell division मुड़े होता आता है का होता तेरा आपन जेवा है topic दोनी ही sexual reproduction study करू तेवा तुम्हादा चांगल क्लियर होना रते तर मग reproduction मदे आनि cell division मदे काई relation है तर sexual reproduction simply mitosis मुड़े होता आनि sexual meiosis मुड़े तर आता आपन शुरू करिया आपले actual topic ला that is the reproduction तर आता reproduction मंजे का है तर simply लक्षा दिया कि reproduction मंजे का है तर एक नवीन और्गानिजम फार्म होने एका जुने और्गानिजम पसुन जो ओर्गानिजम आधी exist करतो है तर आचा पसुन एक नवीन और्गानिजम फार्म होना that is the reproduction मरा अट इतला प्रजनन मंता तर आची definition जर सांगाची जाली तर simply तुम्ही मनुशकता की formation of new organism ओके नवीन और्गानिजम फार्म होना अफ दी सेम स्पेसिज हां एकाच स्पेसिज चा ओके करने एकाच स्पेसिज पसुन तैचा सारकाच ओर्गानिजम फार्म होना राइट तर formation of new organism of the same species by earlier existing organism जो ओर्गानिजम आधी exist करतो तैचा पसुन नवीन फार्म होना ठीक है तर ही आहे रिप्रोडॉक्शन चीडेफिनेशन फार्मेशन फ्नीव स्पेसिज न्यू और्गानिजम आप दे सेम स्पेसिज बाइ अर्लियर एक्जिस्टिंग और्गानिजम तरह तरह रिप्रोडॉक्शन ही सुद्धा है कि इंपोर्टन प्रोस्टा है अपना अधिस सब्कोरी बढ़ा यलीदाइबिवाल पत्धतिने इवल होता है ओके उर्यडॉक्वरी प्रोडॉडॉक्शन होता ही नवीं श्मस्पेसिस फार्म होता है मन kicking इवोलूशन होता है ओके स्पेशिजस फॉर्म जाले नस्तिल तर इवोलूशन जालत नस्ता राइट सो दिस रिस्पोंसिबल फॉर एवोलूशन आता रिप्रोडॉक्शन चे दोन टाइप साहे एक है और सेक्चुल आणि एक है और सेक्चुल जेकि आता आपन इनदेटल स्टडी करना रहा हो टेक है मत प्हला टाइप आया आधा और सेक्चुल रिप्रोडॉक्शन घर प्रणाई उतो कि रिप्रोडॉक्शन मदे जे गमीट्स आहे तैंचा मदे फ्यूजन होनार नहीं कि वह तैंचे इन्वाल्मेंट होनार नहीं प्रणाई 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 जो कि रिप्रोडॉक्शन करता है तो सिंगल असतो होके सिंगल पैरेंट असतो है यह थो त्याव पोड़े इथे दोन गमीट्स से फ्यूजन आहे ते होत नहीं सिंगल गमीट्स थोजो कि एका पैरेंट कड़ुए तो आनि त्याच पैरेंट पासुन नविन ओर्गानिजम्स फॉर्म होता थी ठीका है तर मन्जे असेक्शुल रिप्रोडॉक्शन ची डिफि नहीं तरह अश्या रिप्रोड़क्शन ला मनता और सेक्च्च्छल रिप्रोड़क्शन ठीक है तो मन्जे मागा तुम्हाद इते लक्षर अलसेल कि याथा गमिट्स इन्वाल्व होनार रच नहीं वरुबर है मन्जे का उनार तरह इते एकच पैरेंट रानर ओके पंजे स्य प्रोसेस कहले है तरह ती यूनी पैरेंटल एला है यूनी मन्जे सिंगल पैरेंट असनार ओके ऐकच पैरेंट रसनार तरह अव्यसली गमेट फॉर्मेशन होनार नाहीं मन्जेस का यह तरह जी जनेटिक माटेरियल होके दोन गमेट को नालेला ते सुधा इते एकच्छ उन नहीं त्यमेड जो कहीan organism नभीन फॉर्म होनार ताच्या कड़े शुद्धा जे genetic material आये पैरेंट चांग जानार निनली खेस शेरिम एक्स्चेंज काई सोनलक्ते ब्दानित एक से आ ऑगी गासेटिक उने으면 खेसे उसेग़ो ए 오빠 एसेक्ष्ण रिप्रॉडप्रोड़्चन जाहे ते बेसीकली होते इसयल double मॉले नहीं कि घ्रित माइट ऑसीच वता क्यों क हुल्पाईटोसिस चुद्धा होते आपाउन पूड़े भगMax लिडीए ना रहा हूं पर तुं वस्ट ली ज यहें ते माइटास्टिक सेल डिविजनमुडेज और सेक्श intelig डिप्रोडच्षिनrot Он को Plaza सब्सक्ष सेब्रीप्रोडच्ण पेख्षा फास्ट अपस्ट होती और सेक्शोल रिप्लदक्षिन यह तो नवीन और्गेजिजम बेट्टो इतर और जुन और यह तैचा पिछा बेटर नसतों कि वाट यह नवीन क्यारेक्टर नसता जनेटिक माटेरियल से मसता करन चेंजेस होनार नहीं तर तो सरवाइक अशा काही हो शकता तरह एक ड्रॉबैक आहे नेक्स्त आपन स्टड़ी करना रहो कि यह असेक्षियल रिप्रोडर्ट्शन वूता तरह अक्चली होता कशा पद्धतिने ओके मगाता आपनाम आईता है कि जे और्गेजम साहे तो सेल्ल्लार मनसी पा चला निया सेल्लोलार ंजैं फॉर्म लेलकष मुझे खूप सारे सेल्स ना बेड़ होह और लाधी असवीलुदार ओंचञा। दोनी टाइप चा और्गानिजम मदे ते कशा पद्धतिने होता ते आपन भगना रहा हूँ तर शुरुवा तिला भग्गु कि असेक्शुल रिप्रडॉक्शन इन युनी सेलुलर और्गानिजम उके युनी सेलुलर मंज़े एक पेशिय फक्त एकच सेल नी मिडून बन ले मिडून मंज़े एका सेल चेज बन ले ले ने तर अशुरु और्गानिजम में यह असेक्शुल रिप्रडॉक्शण कशा पद्धधतिने होता ते आता अपन भग्णा रहा हूँ तर आता जे असेक्श्युल रिप्रडॉक्शण होता तेला तीन नावे आहे यह नावे जी आणि यह प्रोजनी फॉर्म होता है ठीक है तरह प्रोजनी फॉर्म होते है तरह ती कशा पद्धतिन होता है ओके मज़े ती सेल कशा पद्धतिने डिवाइड होता है ठीक है तरह दुसार है वेगवेगडे नावदी लेले है तो पहला है मग बाइनरी फीजन सेकंड है मल्ट यह चीटीफल फीजन आनी थर्ड है बडिंग क्या होता कि आएंधि तो शीपली डिवाइड होता हैं अगरे न दो डॉट्टर सेल्स फॉर्म होता है क्या सिंपली एक पैरेंट्स वह असना तो डिवाइड होना उर्गानिजम्स मधे असेक्षियल यह बाइनरी फीजन है ते होता तो या कि पुस्त का तुम्हाइब डाइग्राम दिले लहें सो तुम्हादा इथु चांगलापद दतने ते समझनार अत्या तुम्हादा मिसागेत ला कि जे बाइनरी फीजन है ते एका पैरेंट पासुन कॉन डौटर सेल्स फॉर्म होताता ओके तै الصि फिचये नरी फिचये नाव खाकत सींपिली बगा बायनरी मंची चाँ हुआ तो दोढだ डॉच basically परद मांची ट्टने फ्रेक होने simply के तैyangá भाम तोढ़ अर्गानीजंस फॉर्म होताता रोड़ Ouaisनारी सिंपली का da pada ब्रेक डाओं नभीन सेल स्फार्म होता है इसे चहां अधरी ब्रेकिंग बाइनरी फीजन तेहन तरहहने ट्रांस्वर्स अनि इत्या वागा लॉंगिटूडनल बाइनरी फीजन त्रह तरह आता है त्यां इस नावकाबर अशा प्लेन मन जागा तर्शापाट भाग आशा प्लेन सपोस्पोस हाँ एक सेल है मग मग सबमी अशा प्लेन प्लेट पास्केला के तिर तो क्थ इसा प्लेटल अशा कट शचाओ नार में तो और बाइन्री फिजन ड्लोट मोंना अला मन्ता सिम्ल बाइनरी फिजन यद्ट कुटले यानी होना तरते सिंपल बाइनरी फीजन जेकी अमीबा मदे होता ठीक है तरते तुम्ही पैरामोशियम मदे बगाल हां सुद्धा एक यूनिसेल और और अर्गेनिजम है याद जर बगाल तरते जे डिवीजन होता है ती ट्रांसवर्स की वह होरिजोंटल होता है लोगिटूडनल बायमरी फीजन ज लोगिटूडनल मनस्थ अस वल्टिकल ठीक है वल्टिकल कसे लोगिटूडनल गाल ऊचिएन वर्टिकली असा डिवाइड होता है आधी नुकलिस डिवाइड होना ते चे अन्टा अंतर तो और्गनीजम ओके मंझे हाँ असा वर्टिकली के उभा डिवाइड जाला है तेला मुनता तुमां लॉंगिटूडनल बाइनरी फीजन ठीक है तरहे होता यूग लेना वली आथा तुम्हाना तीन ही डाइग्राम टांची दे एक्जांपल्स मंझे दांची दे नावा आहे आणि तामादे कुछला टाइप चा डिवीजन होता बाइनरी फीजन तरहे तुम्हाना लक्षा ठेवा लगता इंपोर्टन्ट आहे पेपर मधी सुद्धा येता ओके आता नेक् पासन खूप सारे डॉटर सेल्स फॉर्म होता ओके तरह जाए नाव सुद्धा है बगाद मल्टीपल फीजन ओके फीजन मंझे सिंपली तुटने की वाद डिवाइड होने ठीक है ता मल्टीपल मंझे खूप सारे डिवीजन सुथा मंझे जो पैरेंट सेल है ताचा मझे ख सब्सक्राइब करने सब्सक्राइबcan.it यामइबा सरक फीज़न ओके ऑके शानवारेंट हे चिरे टांडिवाएगण चावेड फारेंट सेल्स फॉर्म होनाता होता है। तर जेवा त्या अमीब आला फूड वगरे कि वाज जा गोश्टी त्याला न्यूट्रिनेट्स पाई जाए मन्जेस नेम का फूड ठीक आपन फूड मनू तर फूड वगरे भेटत नहीं जुश्काड पढ़ला तर अश्यवीडी वक काई होता तर हाजो अमीब आहे तो स्व अश्यवीड पाई होती मग अश्यवीड पाई कंडिशन मदे जवा त्याला फूड वगरे भेटत नहीं मंजे त्याला मनत अड़्वर्स कंडिशन वाइट विशम परिस्तिति तर अश्यवीड प्लाजमा मेंब्रेन बहुती एक कवरिंग फॉर्म करतो प्रोटेक्टिव क ठाइट सेल हाइए कि हड्युटियस सेल मधी हाँ हां नियुक्लियस हाई अ हन्युक्लियस का सो ऑगटेक्षे मलेट औरि युप शारे नियुक्लियर डिवीजंस वाताथ एक फास्ट मधी खूब सारे डिविजन्स होता है आणि यह खूब सारे न्यूकलिया मग फॉर्म होता है ओके अथा ही प्रोटेक्टिव कवरिंग खूब मजबूत असते ती तूटत नहीं आणि यह पटापट है दो न्यूकलियस आहे तो डिवाइड वाईला शुरुवात ह जेवा अचावा वाईट पर इस्तिती आसते ते वाँ अढ़ना पाणी बेटत नहीं आएला ओके मग अहां न्यूकलियस खूब सारे डिविजन्स होता है आणि यह खूब सारे न्यूकलियस फॉर्म होता है यह कि अगें ताचाँ साइटो प्लाजमिक डिविजन्स सुद् डिवाइड होता है यह खूब सारे छोटे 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 सेल्स होता है ते फॉर्म होता आणि तैन्ना मंतात मग अमीबुली ओके हाँ है अमीबा आणि हे छोटे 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 फॉर्म जाले है तैन्ना मंतात अमीबुली ओके अमीबुली ठीका है छोटे अमीबा ते आहे अम्य जुटी दो अमी ड़्यटी दोना अदा है अनि जह इंता वाकती टी वाइड परिस्तिती संपे दोच यह एले अजह वहां फूड बेट्टा ते बर्स्ट होते आणि ताचेतले जे अमीबुली फॉर्म जाले होते डॉटर अमीबा ते बाहर पड़तात आणि आशा प्रकारे एका सेल पासों खुप सारे सेल्स फॉर्म होतात तरह आदा मनतात मंग मल्टीपल फीजन ठीक है तरह तीसर जे असेक्शुल रिप्रोडॉक्शन जे टाइप आए ते आहे मंग बडिंग तरह ता बडिंग सुद्धा काय है तर सेम एक्जाक्ली आए याद सुद्धा एका सेल पासों दोन सेल्स फॉर्म होतात आणि ते अगे टाइप आए ते जरा वेगड़ा है करन्याद जर बगाल तर सेल जो आए तो सरड डिवाइड होता था ओके कुटिला तरह एका एक्सिस नी बड़ोबर है परन्त बडिंग मदे जो है तो एक्शुल एका सेल वर एक बड़ फॉर्म होता ओके कस तर बगाई ते तुम्हाला एक्जांपल दिला है हाँ है इस्ट के इस्ट एक उनिसेलूलर और्गानिजम आए ठीक है तर आता याला दर तुम्हीं एक आधा कंपॉंड माइक्रोस्कोप खाली जर बगित लग तर तुम्हाला है सरवदी सेल तुम्हाला ओके तर होता काये तर हाँ जो इस्ट आहे तो ताचा बॉडी वर एक असा बॉल्च फॉर्म होतों ओके सुझला सार का भाग होतों ओके हाँ इस्ट सेल आहे हां तेटा न्यूकलेस आए तर आनि हान न्यूकलेस सुधा है बल्ज मधी थोड़ा फर्जा तो ओके जो सुझलेला भाग दिसतों तसा भाग तेचा वर फॉर् जल्च अ है initiative फॉर्म होतों और बाग फोंतों और अंति अवी आजी बेंन न्यूकलेस आओलिदीम की आणिथा मधों फ्रोल ऑढंतों असा ब्ड़ फॉर्म होतों आनि थो एंग दैनि में नावु ँख्लेस आल मेंके सहीं नेकले भाज्या होतों यंद सुझला मध ऐड़ेज़ गोज़ते है चाब चाब्राकार में छोटा साइप फ़ॉर्मों हो ना याग फोड़े फॉर्म हो ना कर अश्य का चाल पासुन अगेन छोटा साफ फॉर्मों ना याज है फासुन हाँ तो चाहिए पद्धति नियुक्त मतंतर बडिंग सिंप्ली तो फिल्ग को रिषुद्ध प्रोसेस अगें माइटोटिक डिवीजन फूड़े होते उगें इतने डिवीजन होते कि माइटोटीकली होते तहीं डिवीजन चे टाइप आप लक्षठ्थेन इंपॉर्टन्ट आप क्उठला पद्दतिने माईarme使ismladı क्या क्या माईटनिकली होता कि इतरा इतरा माईर्तिकली बगार्ड तरह इतरा होता क्या मल्टीपल फीजन दर आ 오빠 ऑन्ही काली होता है द्रेत है ठीक है, so I hope कि तुम्हाला आता हाँ टॉपिक लक्षता लासल कि Asexual Reproduction Unicellular Organisms मदे कशा पद्धती ने होता, ठीक है, तर आच्चे वीडियो साथी एवड़त्स, जर वीडियो आवड लासल, तर नक्के ला लाइक करा, आणि चानल ला देखेल सब्स्राइब करा, so that जे नवी एजुकेशनल वीडियो जेती तैंची नोटिफिकेशन तुम्हाला मीड़त रहे, आणि ये वीडियो नक्के लुँचे मित्रां सुबद सुद्धा शेयर करा, तैंना देखेल सांगा, ठीक है, तैंक्स फर वाचिंग, बेट वाद नेक्स वीडियो मदे,